चलिए आज समझते हैं कि लग्न के ऊपर क्या प्रभाव होता है और उससे हम लोग क्या समझ सकते हैं ज्योतिष में। लग्न क्या विशेषता रखता है? हम सभी जानते हैं कि लग्न प्रमुख रूप से देखा जाता है हमारे ज्योतिष के अंदर, और हमारी आकृति, प्रकृति, इन सब के विषय में, हमारा स्वभाव कैसा होगा इसके विषय में, हमारे रंग रूप कैसे होंगे इसके विषय में, ये सभी चीज़ों के विषय में हम लग्न से ही जानते हैं। हम जीवन में समृद्ध होंगे या नहीं होंगे, हम जीवन में स्वस्थ रहेंगे या नहीं रहेंगे, हम जीवन में कितने तरक्की को प्राप्त कर पाएंगे, इन सब बातों की जानकारी लग्न मात्र से भी संभव है। अन्य भावों के विषय में चर्चा तो हम करते ही रहेंगे, लेकिन सबों में सर्वश्रेष्ठ भाव लग्न को कहा जा सकता है, क्योंकि लग्न से ही हम कहते हैं कि हमारी संरचना तैयार हो जाती है कि हमारा जीवन आगे कैसा होगा। हमको अपने शारीरिक संरचनाओं का लाभ मिलेगा या अपने मानसिक ताकत का, इनकी भी जानकारी हमको लग्न से ही प्राप्त होती है। और हम ये भी कह सकते हैं कि यदि हम सुदृढ़ शरीर के साथ अपने जीवन को आगे बढ़ाते हैं तो हम कभी दुखी नहीं होते, किसी न किसी रूप में हम अपने ज़िंदगी में सफल जरूर होते हैं। तो लग्न का बहुत महत्व है। अब लग्न स्थापित कैसे होता है इसके विषय में हम आगे कभी बताते रहेंगे आप लोगों को, लेकिन आज हम कहते हैं कि लग्न अच्छा होगा, लग्न बुरा होगा, लग्न के ऊपर प्रभाव कैसा होना चाहिए, किस प्रभाव से जातक क्रोधी हो जाता है, ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं। लेकिन हम छोटे-छोटे प्रश्नों का ही हम आपको बताना चाहेंगे कि आप उसको कैसे समझेंगे। तो सबसे पहले आज हम कहते हैं कि लग्न से हम शरीर, अपने तन, लग्न को ही तन भाव भी कहते हैं, तो तन के विषय में समझते हैं। अब तन, तन है तो यही शरीर है, यही बीमार होगा। अगर हम स्वस्थ हैं तो हम सफल हैं, और अगर हम बीमार हो गए तो हम असफल हो गए। तो इसको हम कैसे समझेंगे कि हम स्वस्थ रहेंगे या नहीं रहेंगे? तो सबसे पहले ये देखना होगा कि लग्न की स्थिति क्या है, क्या लग्न में शुभ ग्रह हैं या अशुभ ग्रह हैं, लग्न शुभ ग्रहों के प्रभाव में है या अशुभ ग्रहों के प्रभाव में है। शुभ ग्रह किसे कहते हैं ये आप सभी जानते हैं कि हम गुरु और बुध को शुभ कहते हैं, मंगल, शनि, सूर्य, राहु, केतु को अशुभ ग्रह कहते हैं।
बुध सम है, शुभ के साथ शुभ और अशुभ के साथ अशुभ कहते हैं, चंद्रमा पक्ष बली होता है। लेकिन अब विशेष कौन से ऐसे ग्रह हैं जिनके प्रभाव से हम कहेंगे कि हमारा लग्न विक्षित हो गया? तो हम आज सिर्फ और सिर्फ सूर्य का लग्न के ऊपर प्रभाव बताना चाहेंगे। अब मेषादि राशि जो है लग्न में स्थित है, कोई भी राशि लग्न में हो सकती है। तो अब राशियों के अनुरूप सूर्य का प्रभाव कैसा होगा लग्न के ऊपर, ये आज आप समझिए। यदि हम कहते हैं कि मेष राशि लग्न में है और सूर्य स्थित हो लग्न में ही, तो ऐसे जातक हम जानते हैं कि मेष राशि में सूर्य उच्च का होता है, लेकिन सूर्य क्रूर ग्रह है, तो उसका प्रभाव जरूर होगा, अर्थात आपका टेम्परामेंट ऊंचा होगा, आप क्रोध करने में जल्दबाजी करेंगे, किसी भी चीज़ को सोचे समझे बगैर बोलने का प्रयास करेंगे। इतना जरूर है, अपने उच्च राशि के होने की वजह से सूर्य के विशेष बुरे प्रभाव नहीं होंगे। लग्न के कारक भी सूर्य हैं, अब कारक भाव नासाय ऐसा कहा जाता है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ चूंकि अपने उच्च राशि के स्थित हैं, इसीलिए आपके स्वास्थ्य की हानि बहुत अधिक नहीं करेंगे, लेकिन आपके स्वभाव को उत्तेजित करने में, आपको क्रोधित रखने में सूर्य का बहुत अधिक प्रभाव लग्न के ऊपर होता है। हमेशा से समझना है कि लग्न से ही हम लोग सिर का भी विचार करते हैं और सूर्य को अग्नि तत्व प्रधान ग्रह भी कहा गया है। तो अग्नि तत्व प्रधान यदि ग्रह यदि आपके सिर के ऊपर स्थित है, अर्थात लग्न के ऊपर स्थित है, तो आपके स्वभाव को आप खुद से नियंत्रित रख पाएँ, इसके लिए जीवन भर प्रयास करना पड़ेगा। यदि आप में से किसी के भी लग्न में उच्च के सूर्य स्थित हों तो एक ही काम करना चाहिए कि सबसे पहले अपने स्वभाव को ही नियंत्रित करें, तो इससे सूर्य के जो क्रूरतापूर्ण व्यवहार हैं या क्रूरतापूर्ण जो उनके गुण हैं उससे आप बच सकेंगे। स्वास्थ्य की हानि नहीं होगी, लेकिन मानसिक रूप से आप क्रोधित रह सकते हैं। यहाँ लग्न के ऊपर सूर्य के प्रभाव का यही फल होता है।